madhya pradesh के आगर में फिल्मी स्टाइल में एक एफआईआर दर्ज हुई। अब ये फिल्मी स्टाइल क्यों है ये आपको बता दें। दरअसल पहले जिस प्रिंसिपल का गांव में सम्मान किया गया, बाद में उन्हीं के खिलाफ एफआईआर दर्ज की गई, आरोप लगाए गए। पूरा मामला क्या है, आइए जान लेते हैं। नमस्कार, मेरा नाम है कनुप्रिया सत्तन और आप देख रहे हैं अमर उजाला। आगर मालवा जिले के पालखेड़ी में स्थित पीएम श्री स्कूल के प्राचार्य पर सनातन धर्म के विरुद्ध प्रचार करने के आरोप लगाते हुए ग्रामीणों ने उनके विरुद्ध धरना प्रदर्शन किया। साथ ही साथ उनके खिलाफ एफआईआर भी दर्ज कराई गई, इसकी मांग की गई। आगर मालवा जिले में बीते दिनों गांव के सरपंच से हुए विवाद के बाद एक सरकारी स्कूल के प्रिंसिपल का अटैचमेंट आदेश खत्म किया। दोबारा से आदेश जारी करते हुए पालखेड़ी के जिस स्कूल में थे उन्हें वहीं यथावत रखा गया। अब उस दौरान स्कूली बच्चों और ग्रामीणों ने संबंधित प्रिंसिपल को घोड़ी पर बैठाया, जुलूस निकाला, उनका जोरदार स्वागत किया और सम्मान किया। वहीं हाल ही में बुधवार को उसी प्राचार्य के विरुद्ध धर्म विरोधी होने का आरोप लगाया और इन्हीं ग्रामीणों ने चक्का जाम कर दिया। प्राचार्य के विरुद्ध एफआईआर की मांग भी की गई। इसके बाद इस पर कार्रवाई हुई और पुलिस ने प्राचार्य के खिलाफ प्रकरण दर्ज किया और मामला को विवेचना में ले लिया। दरअसल madhya pradesh के आगर मालवा जिले में गत दिनों सोशल मीडिया पर जिले के पालखेड़ी शासकीय स्कूल के प्राचार्य का एक कथित ऑडियो वायरल हुआ। इस ऑडियो में सनातन धर्म के विरुद्ध टिप्पणी की गई थी। इसको लेकर बुधवार को लगभग आठ गांव के ग्रामीणों द्वारा आगर जिला मुख्यालय में बड़ौद रोड चौराहे पर चक्का जाम किया। प्राचार्य के विरुद्ध विरोध प्रदर्शन किया गया। बताया जा रहा है कि वायरल हो रहे इस वॉइस मैसेज में पीएम श्री हाई स्कूल पालखेड़ी के प्रिंसिपल कैलाश चंद्र मालवीय पर आरोप है कि उन्होंने सनातन धर्म के खिलाफ प्रचार किया। उनके द्वारा दिए गए उस उद्बोधन के ऑडियो क्लिप को सोशल मीडिया पर वायरल किया गया और सनातन धर्म का अपमान किया गया। ग्रामीणों के प्रदर्शन के दौरान सीएसपी मोतीलाल कुशवाहा मौके पर पहुंचे। ग्रामीणों को उन्होंने समझाइश दी और जाम को खत्म करवाया। साथ ही साथ प्रिंसिपल के खिलाफ बीएनएस की नई धाराओं में प्राचार्य के खिलाफ जो है वो प्रकरण दर्ज कर लिया गया। उन्होंने इस दौरान ये बात कही। साथ ही उन्होंने ये भी बताया कि जो ऑडियो है उसको जांच में लिया गया है, उस पर वैधानिक कार्रवाई की जाएगी। अब मामले में दर्ज एफआईआर के मुताबिक फरियादी गोवर्धन पिता रामलाल चौहान, जो कि सरपंच है ग्राम पंचायत पालखेड़ी के, उन्होंने संजय शर्मा के साथ थाने में उपस्थित होकर शिकायत दर्ज कराई है। आपको याद दिला दें कि सरपंच और प्रिंसिपल की पहले से ही मनमुटाव चल रहा था। इसी बीच ग्राम पालखेड़ी पीएम श्री एकीकृत शाला के प्राचार्य केसी मालवीय ने 21 सात 2024 को जुलाई, मतलब जो पालखेड़ी में वृक्षारोपण किया गया था 21 जुलाई को, उसमें प्राचार्य द्वारा बच्चों की सभा ली गई और बच्चों के सामने प्रजापत और ब्राह्मण समाज के लोगों को अनाप शनाप अपशब्द बोले गए। बोला गया कि प्रजापत समाज के लोगों को, ब्राह्मण समाज के लोगों को जूते मारो और समाज के लोगों को जातिगत अपशब्द बोलकर अपमान किया गया। अब समाज के हिंदू वर्ग के लोगों में इसके बाद आक्रोश पैदा हुआ, यह उस एफआईआर में दर्ज कराया गया। इसमें लिखा गया कि इससे हमारी सौहार्द पर प्रतिकूल प्रभाव पड़ा है, जिसका ऑडियो प्राचार्य द्वारा सोशल मीडिया पर भी डाला गया, जिससे सभी सनातनी धर्म की आस्था को ठेस पहुंची है। हिंदू धार्मिक भावना को आघात हुआ है। हिंदू समाज प्राचार्य केसी मालवीय के द्वारा आए दिन ब्राह्मण और प्रजापत समाज के लोगों के खिलाफ लोगों को भड़काया जाता है, जिससे हिंदू लोगों में शत्रुता पनप रही है। उन्होंने ये कहा कि मैं आवेदन पेश करता हूं कि कार्रवाई की जाए। इस शिकायत के आधार पर पुलिस ने principal कैलाश चंद मालवीय के खिलाफ बीएनएस की धारा तीन सौ तिरपन दो, दो सौ निन्यानवे और एक सौ छियानवे के तहत प्रकरण पंजीबद्ध कर लिया और मामले को विवेचना में भी लिया। इस पूरे मामले में principal मालवीय का यह कहना है कि मेरे खिलाफ क्या धरना प्रदर्शन किया गया और क्या एफआईआर कराई गई, इसकी तो मुझे कोई जानकारी नहीं है, लेकिन इसके पहले पुलिस को मैं आवेदन दे चुका हूं कि मेरे खिलाफ कुछ भ्रामक जानकारियां हैं वो फै, जो फैलाई जा रही हैं, लेकिन पुलिस ने अगर फिर भी बिना किसी जांच पड़ताल के मेरे खिलाफ जो है एफआईआर लिख ली है तो इस पर मैं आगे कार्रवाई करूंगा। इतना ही नहीं, उन्होंने ये भी कहा कि जिन लोगों ने मेरे खिलाफ ये षड्यंत्र किया है उन्हें मैं कोर्ट तक घसीटूंगा। बहरहाल अब इस पूरे मामले में दूध का दूध पानी का पानी तो कानून ही कर सकता है, यानी कि कौन सही है कौन गलत है ये तो कानून ही तय करेगा। लेकिन आप क्या राय रखते हैं ये आप कमेंट बॉक्स में हमें ज़रूर बताएं।
अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। अगर आप Facebook पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें।